अगर आप Paytm का पेमेंट्स बैंक यूज करते हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि भारतीय रिजर्व बैंक ने Paytm के खिलाफ सख्त कदम उठाए हैं। बड़ा एक्शन लेते हुए केंद्रीय बैंक ने Paytm को किसी भी ग्राहक खाते, वॉलेट या फास्टैग आदि में जमा या टॉपअप एक्सेप्ट करने से रोक दिया है। 29 फरवरी 2024 के बाद से ये नियम लागू होंगे। अब आसान भाषा में समझते हैं कि आखिर कौन-कौन सी सुविधाएं हैं जो आप 29 फरवरी के बाद से Paytm पर इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। नमस्कार, मैं महिमा शर्मा, स्वागत है आपका AajKiKhabar में। दरअसल Paytm पेमेंट्स बैंक 2017 में लॉन्च हुआ था। ये एक डिजिटल बैंक है जिसका कोई स्थायी या फिजिकल बैंक ब्रांच नहीं है और उसके बाद से कई बार Paytm विवादों में रहा। एक बार तो उन्होंने अपने एडवर्टीजमेंट में प्रधानमंत्री मोदी की तस्वीर इस्तेमाल कर ली थी, जिसके बाद उन पर जुर्माना भी लगा और इसके बाद आरबीआई की तरफ से नियमों का उल्लंघन करने की वजह से Paytm को कई बार चेतावनी भी दी गई और जुर्माने भी लगाए गए, लेकिन Paytm की तरफ से बार-बार नियमों को ताक पर रखकर काम किया जा रहा था। अब इसी पर आरबीआई को मजबूरन सख्त कार्रवाई करनी पड़ी है और इसी के तहत अब Paytm पेमेंट्स बैंक में कोई नया कस्टमर नहीं जुड़ पाएगा। साथ ही जिनके भी पेमेंट्स बैंक में अकाउंट है वो अब अकाउंट में पैसे जमा नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा किसी भी कस्टमर के अकाउंट में topups, credit transaction, wallet, prepaid instrument, FASTag आदि भी Paytm अब एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा। लेकिन गौर करने की बात यह है कि कस्टमर्स अपने खाते में मौजूद रुपए का इस्तेमाल या निकासी बिना किसी दुविधा के कर सकते हैं और Paytm की यूपीआई सुविधा चालू रहेगी। ये कार्रवाई Paytm के पेमेंट्स बैंक, जो कि डिजिटल बैंक है, उस पर की गई है। इसलिए बाकी यूपीआई ऐप्स जैसे कि गूगल पे, फोन पे की तरह ही Paytm भी काम कर सकता है। बता दें कि किसी भी बैंक में अकाउंट खुलवाने के लिए केवाईसी के रूल्स काफी स्ट्रिक्ट होते हैं, जिसके मतलब है कि बैंक को कस्टमर की महत्वपूर्ण जानकारियां जानना बहुत जरूरी होता है, जैसे कि उनका address, phone number, PAN card जैसी चीजें। जिसका मतलब है कि आपको प्रत्यक्ष रूप से बैंक में केवाईसी जमा करनी होती है या फिर बैंक द्वारा अपने कर्मचारी को कस्टमर के पास भेजा जाता है प्रत्यक्ष रूप से केवाईसी करने के लिए। लेकिन Paytm ने कई बार इन रूल्स का उल्लंघन किया और काफी लचीले ढंग से केवाईसी की प्रक्रिया पूरा किया और इसी वजह से Paytm को आम यूपीआई ऐप्स के स्तर पर लाने के लिए कार्रवाई की गई है। और ध्यान रहे कि 29 फरवरी के बाद से आप Paytm के पेमेंट्स बैंक की सर्विसेज का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। उम्मीद है कि ये जानकारी आपके काम आएगी। अब मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए AajKiKhabar.